तात भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरीए इस पर चर्चा करेंगे लेकिन अलग-अलग शेहरों में और देशवर में इसे लेकर खास एतियाद भी बरती जा रही है लेकिन प्रधानमंत्री ने ये भी काया है कि ये एक ऐसा मौका है जब पूरी दुनिया के स्वास्त को ध्यान में रखते हुए अब तेजी से कदम उठाने की भी जरुरत है वहीं देशवर में कुरोना वाइरस के मामलों की संख्या अब तक बढ़कर 107 हो गई है भारत में ये संख्या 23 ने मामले सामने आया है और इसके बाद सरकार ने मामले की गंभीरता को देखते हुए सभी भारतियों के लिए पहले टेस्ट और दूसरा अब कन्फरमेटिव स्वास्त विभाग के विशेश सचीव संजी कुमार ने बताया है कि इरान से लाए गए 236 भारतियों में कोई भी केस कोरोना पाजिटिव नहीं है और जबकि जापान और वुहान से निकाले गए सभी लोग निगेटिव पाए गए लिहाजा उन्हें डिस्चार्ज भी कर ITBP कैम चावला में ले जाये गया है प्रोटोकॉल के अनुसार उन्हें क्वारंटाइन में रखा गया है इसके अतिरिक्त इरान से निकाले गए 236 व्यक्तियों का तीसरा बैच आज भारत पहुंचा है और उन्हें जैसल मेर में स्थित आर्मी के सुविधा केंद्र में प्रियाज की गई थी फिरहाल किसी में भी रोक के लख्षन नहीं है एक और बड़ी खबर इस वक्त आ रही है उस्टिलिया के प्रधानमंत्रे स्कॉट मर्चन ने ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने को लेकर प्रधानमंत्री मोदी की जी ट्वेंटी देशों के बीच समन लोगी इस वक्त हम से सीधे जुड़ रहे हैं नीरज आकर ऐसे में जबकि प्रधानमंत्री मोदी अब से कुछी देर बाद साग देशों के साथ वीडियो कांफरेंस के जरिए बातचीत भी करने वाले हैं बेहत गंबीर मुद्दा है ये जबकि कोरोना वायरस पूरी दुन सदस राष्टो के भी सबसे थोड़ी जबाद वीडियो कॉंफरेंसिंग होगी और जिस तरह से सार की तर्श से जी सेवन का वीडियो कॉंफरेंसिंग होना एकल इसमें खुद डोनल्ड ट्रम्प के भी रहने की उम्मीद है लेकिन जी तरह से ऑसेलिया के राष्ट प्रमु जब G20 की तरफ से इस तरह की बाते की जारे की कोरोना वाइरस से निपटने के लिए G20 के देश भी एक साथ है. देखना होगा कि यह जो पहल की गई है और आज जो नतीजा निकलता है प्रसान सबसे महतोपून बात है कि सार्ग के देशों के बीच बाते का जो नतीजा निकलता है उससे बहुत कुछ आगे की रनमीची निर्भर करेगी खास का दक्तिनेशिया में और G20 के बीच इस तरह क्या कुछ कोई पहल होती है तो उसमें और कल G7 की बैठक इस तरह से वीडियो कॉन्फेरेंसी के जरी बहुत ही महतोपून होगी तो अस्टिलिया की पुर्धान मंत्री के स्ट्वीट से माना जा सकता है कि भारत से एक बड़ी उम्मीद लगाए हुए है दुनिया भी